Surajbhan Singh को नवादा लोकसभा से चुनाव लड़ने के लिए भाजपा के दो बड़े नेताओं ने आश्वासन दिया है। इन बातों को सुनकर लोजपा रामविलास में खलबली मच गई है। यह अभी की बड़ी खबर है और अंदर खाने से आई हुई खबर है। नवादा लोकसभा हाजीपुर लोकसभा के बाद सबसे माथा पच्ची वाला सीट बन बन गया है। वहां से भाजपा के नेताओं की भी दावेदारी है, लोजपा के नेताओं की भी दावेदारी है, जदयू की कोई दावेदारी नहीं है। लोजपा में भी दो लोजपा की दावेदारी है, rLJP की और LJP ramvilas की, यानी पशुपति कुमार पारस की पार्टी की और Chirag पासवान की पार्टी की। सीधे तौर पे और सीधे वाक्यों में, शब्दों में, पंक्तियों में समझे तो यही है। तो वह सीट के अभी वर्तमान सांसद हैं चंदन सिंह, जो Surajbhan Singh के भाई हैं। वह सीट निश्चित तौर पर Surajbhan Singh चाहते हैं। तो अब यहां से मामला घटाटोप में फंसता हुआ नजर आ रहा है। दोनों ही लोजपा में कड़वाहट निश्चित तौर पर है और यहां पर आना आनी की लड़ाई दिख रही है। तो यह लोजपा, यह दोनों लोजपा, पहले एक लोजपा हुआ करती थी, सभी लोग जानते हैं, छह सीटें मिली थी, छह सीटें 2019 लोकसभा में एनडीए के तहत जीती थी। पांच सांसदों का धड़ा पशुपति पारस की तरफ जाती है, उसी में थे चंदन सिंह और Chirag पासवान अकेले थे। तो कई वहां से मनभेद से मतभेद तक की खबरें आई। Chirag पासवान ने सीधे तौर पर यह आरोप लगाया था कई निजी चैनलों के द्वारा कि Surajbhan Singh ने ही हमारी पार्टी को तोड़ा है, वहीं परिवार को भी तोड़ने में अहम भूमिका निभाई है। इससे भी नाराजगी तलखी को लेकर जगजाहिर है। तो अब यहां से कई बातों को लेकर कई बातें खुल रही है, बन रही है, बिगड़ रही है। जो अंदर खाने से बातें आ रही है, सूत्रों के हवाले से बातें आ रही है, उसके तौर पे हम कह रहे हैं। नवादा लोकसभा में वैसे ही दावेदार हैं, अरुण कुमार हों, इंजीनियर रमेश हों, वहां से तो और भी Chirag पासवान जिन्हें लड़ाना चाहते हैं। यह सीट अगर चाचे चाचा पशुपति पारस के खाते में जाएगी तो बातें और भी बढ़ेगी, बिगड़ेगी। मगर बातें यह है कि जब लोजपा रामविलास को पांच लोकसभा सीटों पर लड़ने की बातें सामने आई, तभी से ही चाचा पशुपति पारस हों या Surajbhan Singh हों, उन्होंने तो साफ करते हुए यह लहजों में, राजनीतिक बातों में ही समझ में आ रहा था कि क्या लालू प्रसाद यादव के तरफ भी जा सकते हैं या इंडिया अलायंस के तरफ चले जाएंगे। अगर उन्हें इधर तवज्जो नहीं मिला तो राजनीति तो राजनीति में तो भाई सब लोग अपना अपना पार्टी का फायदा और अपना फायदा ही देखेंगे, तो उसके तौर पर तो यहां पर भाजपा ने मैनेज करने का प्रयास किया है।
और भाजपा के दो प्रदेश अध्यक्षों का बात करें, मंगल पांडे और संजय जायसवाल ने आश्वासन दिए हैं, दो पूर्व प्रदेश अध्यक्षों ने। समझ सकते हैं कि Surajbhan Singh की राजनीतिक पहुंच कहां तक है, यह जगजाहिर है, जानने वाले लोग जानते हैं, समझते हैं। Surajbhan Singh उन नेताओं में रहे हैं कि 25 साल पहले, 20 साल पहले सांसद बन गए थे, 25 साल पहले निर्दलीय विधायक रिकॉर्ड मतों से जीत कर आए थे, लगभग 1 लाख वोटों तक मोकामा विधानसभा से, आज से 25 साल पहले एक बड़े अंतर से वह चुनाव जीते थे। तभी से ही उनकी राजनीतिक धमक रही है बिहार की राजनीति में। बाहुबली नेता के तौर पर भी उनकी पहचान है। LJP ramvilas के शुरुआती स्थापना काल से ही वह जुड़े रहे हैं और रामविलास पासवान के काफी करीबी नेता में रहे हैं, Chirag पासवान के भी काफी करीबी नेताओं में रहे हैं। मगर वैसे सूरज सिंह जो मोकामा के हैं, उनको सभी लोग सम्मान से दादा कहकर ही बुलाते थे। किसी समय Chirag पासवान भी उनके समर्थन में रहते थे। जब उन्हें बाहुबली नेता के तौर पर उन्हें कहा जाता था तो सीधे तौर पर उनके पक्ष में ही दिखते थे। मगर पार्टी टूटने के बाद से लहजा बदला हुआ नजर आया Chirag जी का, और Surajbhan Singh सीधे तौर पर LJP ramvilas के अध्यक्ष के निशाने पर रहे। तो अब यहां से कह सकते हैं कि कई जो पेच है और बढ़ गई है। हाजीपुर के बाद नवादा हॉट सीट बन गई है। आधा दर्जन से ज्यादा उम्मीदवार LJP ramvilas में ही हैं, भाजपा में भी हैं कई नेता। तो अब समझ सकते हैं कि यहां से कई खबरें और बातें जो चल रही है और बन रही है, उसके हिसाब से अगर बात करें तो इसमें कई राजनीतिक पेचीदगियां हैं, तो और भी बातें निकलेगी। अभी तो नाम मंगल पांडे और संजय जायसवाल का अंदर खानों से आया है कि इन दोनों ने आश्वासन दिया है। वैसे बता दें, नित्यानंद राय से भी Surajbhan Singh की अच्छी बनती है, अच्छी संबंध रहा है। तो नित्यानंद राय पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं भाजपा के, और वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी से भी Surajbhan Singh की अच्छी ट्यूनिंग बताई जा रही है या बताई जाती है। तो अब यहां से समझ सकते हैं कि वह सीट, नवादा सीट को लेकर दोनों तरफ से अभी माथापच्ची जारी है। अपनी अपनी कई लोगों की दावेदारी है, नाम चल रहे हैं, बातें चल रही है, आन की सीट बन गई है हाजीपुर के बाद नवादा। ये खबरें थी, ये खबरें हमने बताने और सुनाने का प्रयास किया। आप लगातार Jhakas Bharat पर बने रहिएगा, हम लगातार खबरें लाते रह रहे हैं, सुनाते रह रहे हैं, बताते रह रहे हैं। अभी फिलहाल हम नवादा लोकसभा सीट को लेकर बातें लाए थे। बाकी मेरा नाम रविकांत हुआ, आप देख रहे हैं Jhakas Bharat. धन्यवाद।